नमस्कार दोस्तों, आज अपने बात करने वाले हैं चंद्र ग्रह, moon ग्रह का रहस्य वैदिक ज्योतिष में, moon in vedic astrology, राशि स्वामित्व में, दिशा कारकत्व, दिन तत्व, उच्च राशि, नीच राशि, पूरा चंद्र ग्रह को समझेंगे। कुंडली में कहाँ पर बैठा है, उसकी प्लेसमेंट क्या है, कैसा आपको फल देगा, अशुभ फल दे रहा है तो क्या आपको उपाय करना चाहिए, शुभ फल दे रहा है तो कैसे आपको फल देंगे, मोती रत्न धारण करने से क्या फायदा होगा, सारी जानकारी चंद्र ग्रह की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं। ध्यान से सुनिएगा, पूरा वीडियो अंत तक समझिएगा। आपकी कुंडली में चंद्रमा कहीं छठे भाव में तो नहीं है, चंद्रमा कहीं <clears throat> दसम भाव में तो नहीं है, चंद्रमा कहीं ट्वेल्थ हाउस में नहीं है, कौन सा दिन है, क्या उपाय है, चंद्रमा का मंत्र कौन सा है, कैसे चंद्रमा को मजबूत करें, चंद्रमा किस चीज़ का कारक तत्व है, क्या चंद्रमा किस चंद्रमा से प्रभाव होता है, चंद्रमा का सारा प्रभाव इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। शुरू करते हैं अपना वीडियो। देखिए, चंद्रमा है जो माता व मन का कारक है। चंद्रमा माता व मन को प्रतिनिधित्व करता है। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा का प्रभाव पृथ्वी व पर सबसे ज्यादा अधिक होता है। आप अगर पूर्णिमा का उपवास करते हो तो चंद्रमा की कृपा आप पर बरसती है। अगर आपका मन अशांत रहता है तो आप पूर्णिमा का उपवास जरूर करें। पूर्णिमा के दिन खीर बनाकर खाने से भी चंद्रमा की पूर्ण कृपा आपको मिलती है। हमारे शरीर में मौजूद जल पर चंद्रमा का पूर्ण प्रभाव है। अपने शरीर पर सत्तर परसेंट पानी है, सत्तर परसेंट अपने शरीर में पानी है और उस पर प्रभाव किसका है? चंद्रमा का। तो सोचिए अपने सबसे ज़्यादा किसका प्रभाव है? चंद्रमा का। पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा क्या है? पानी है। तो किसका ज़्यादा प्रभाव है? चंद्रमा का। पन चंद्रमा मन का कारक है। मन अगर अपने वश में नहीं रहता, मन जितना ज़्यादा चंचल रहता है वो किसका कारक है? चंद्रमा के कारण होता है। मन पर पड़ने वाले अच्छे बुरे प्रभाव का मुख्य कारण चंद्र ही होता है। चंद्रमा कर्क राशि का स्वामी है। वृष राशि में उच्च, नीच वृश्चिक राशि में नीच का होता है। चंद्र ग्रह राशि भाव व विशेषताएं मैं सारी चीजें आपको लिख लिख कर समझाने वाला हूं, ध्यान से आप जरूर देखिएगा। देखिए, चंद्रमा को राशि स्वामित्व जो मिला है, चंद्रमा कर्क राशि का स्वामी है। कर्क चंद्रमा कर्क राशि का स्वामी है। दिशा कारक तो उत्तर पश्चिम, चंद्रमा उत्तर पश्चिम का कारक तत्व है, दिशा कारक तत्व है। और देखिए चंद्रमा दिन इनका जो है सोमवार, सोमवार का उपवास करे। अगर किसी का चंद्र ग्रह कमजोर है, चंद्र ग्रह से पीड़ित पीड़ित हो रहा है, चंद्र ग्रह से प्रभाव बुरे प्रभाव मिल रहे हैं, तो आप सोमवार का उपवास करें, शिव जी को जल चढ़ाएं। तत्व क्या है? जल तत्व है। उच्च राशि कौन सी है? वृषभ राशि। नीच राशि वृश्चिक राशि।
अपने भाव से दृष्टि सातवीं, लिंग स्त्री, स्त्रीलिंग है चंद्रमा। नक्षत्र चंद्रमा के रोहिणी, हस्त, श्रवण, सुब्रत, मोती व moon स्टोन। महादशा समय दस वर्ष। मंत्र ओम सोम सोमाय नमः। ओम चंद्र चंद्र देवाय नमः। ठीक है जी। अब देखिए, चंद्रमा आपका अगर लगन में बैठा है तो सबसे ज़्यादा अच्छा फल देगा, लेकिन मन आपका चंचल रहेगा। चंद्रमा सबसे ज़्यादा पीड़ित कहाँ होता है? छह भाव में हो, आठ भाव में हो, बारह भाव में हो, यहाँ पर पीड़ित, पीड़ित, पीड़ित। और कहाँ कहाँ पीड़ित हो सकता है चंद्रमा? चंद्र प्लस राहु की युति, चंद्र प्लस केतु की युति, पीड़ित चंद्र प्लस शनि की युति, ये पीड़ित युतियां होती है। यहाँ पे लिख लिख के आपको समझा दिया है। अब देखिए चंद्र के अशुभ फल लिखने जा रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। चंद्र ग्रह के अशुभ फल देखिए, माता को कष्ट होता है, माता को कष्ट होता है, माता से कष्ट मिलता है, माता के साथ अनबन रहेगी, कष्ट मिलता है, माता से बनेगी नहीं, माता आपका विरुद्ध कार्य करेगी, मन विचलित रहता है, मन एक जगह नहीं रहेगा, निर्णय क्षमता कमजोर हो जाती है, डिसीजन लेने की क्षमता कमजोर हो जाती है, निर्णय क्षमता, डिसीजन पावर वीक, पेट खराब रहेगा, पानी की कमी रहेगी तो पेट खराब भी हो सकता है, पेट खराब रहेगा, बदनामी लग सकती है, झूठी बदनामी, मन नहीं लगेगा, लिक्विड मनी हाथ में नहीं रहेगी, सुख सुविधाओं का अभाव रहेगा। प्यास लगने पर भी पानी जल्दी से नहीं पी पाओगे। प्यास लगने पर भी, एक नॉर्मल प्रैक्टिकल एग्जाम्पल बता रहा हूं, पानी जल्दी से नहीं पी पाओगे। प्रैक्टिकल है, आपके लाइफ में हो सकता है ये चीज। अगर होता है मतलब आपका चंद्र ग्रह खराब है। चंद्र ग्रह का उपाय भी बताऊंगा। चंद्र ग्रह के शुभ फल, माता व माता तुल्य से रिश्ता मधुर रहेगा। कहते हैं ना, अपना माँ का लाडला है, माँ का दुलारा है, वो रहेगा और बहुत अच्छी बनेगी माँ से। मन शांत रहता है, नींद अच्छी आती है, ऊंचा पद प्राप्त होता है, सभी सुख सुविधाएं मिलती है। और लिक्विड मनी का फ्लो रहता है। अब बात करते हैं चंद्रमा अगर आपका अशुभ फल दे रहा हो तो उसको कैसे ठीक करें। सबसे पहले मंत्र पढ़ें, ओम सोम सोमाय नमः, ओम चंद्र चंद्र देवाय नमः, ओम सोम सोमाय नमः, ओम चंद्र चंद्र देवाय नमः। सोमवार का व्रत रखें, सोमवार का व्रत रखें। सोने से पहले तांबे की गड़वी में पानी भर के रखें। आप रात को सोते समय तांबे के कोई भी तांबे के पात्र में, तांबे के बर्तन में पानी भर के रखें। सब सुबह उठकर थोड़ा सा उसको पी ले। माता व माता तुल्य औरतों का प्रणाम करें, उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। हॉस्पिटल में दूध का दान करें। हॉस्पिटल में।